Vande Mataram my dear students, today we will start our chapter number 4 measurement of standard 2 subject maths. बच्चों आज हम मेजरमेंट में पढ़ेंगे subtraction of litre and millilitre. अगले वीडियो में हमने addition of litre and millilitre पढ़ा था। आज हम क्या पढ़ेंगे? सब्ट्रैक्शन। उसमें हमें क्या करना है, लीटर और मिलीलीटर जो है उसकी दो कॉलम बनानी है और उसके उसमें हमें अरेंज करने हैं नंबर को। Okay, subtract 22 litre 150 millilitre and 58 litre 500 millilitre. Okay, उसमें हमने अरेंज कर दिया। Arrange the number as shown. Arrange करना है, क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट द एमएल फर्स्ट। उसके बाद हम जो एमएल है उसको फर्स्ट ऑफ ऑल सब्ट्रैक्ट करेंगे, उसके बाद लीटर जो है उसको हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। उससे पहले हमें क्या, एक बात हमें खास याद रखनी है, जो हम, जब हम सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं तो हमें क्या करना है, जो बड़े नंबर होते हैं, ये 58 जो है फिफ्टी, सॉरी 22 लीटर से बड़े हैं, तो हम ये जो है हमारे नंबर्स उसको हम पहले लिखेंगे और उसके बाद हम लिखेंगे 22 लीटर 150 मिलीलीटर। ओके, सब्ट्रैक्शन में हमें क्या करना है, जो बड़े नंबर है उसको हम पहले लिखेंगे और उसके बाद हम जो छोटे नंबर आएंगे उसको हम नीचे की तरफ लिखेंगे। ओके, और उसके बाद ही हम सब्ट्रैक्शन करेंगे। सब्ट्रैक्शन में सबसे पहले एमएल का सब्ट्रैक्शन यानी मिलीलीटर का सब्ट्रैक्शन करेंगे, उसके बाद करेंगे लीटर का सब्ट्रैक्शन। तो 0 माइनस 0 0, 0 में से 5 माइनस नहीं होगा तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, क्रॉस करके 10, यहाँ पे 10 लिखा है तो यहाँ पे हम लिखेंगे 4। ओके, 10 में से 5 माइनस तो 5, 4 में से 1 माइनस तो 3, यहाँ पे 8 में से 2 माइनस तो 6 और 5 में से 2 माइनस यानी 3। समझ में आया? 36 लीटर और 350 मिलीलीटर। उस, इसी तरह हमें करना है सब्ट्रैक्शन। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है सब्ट्रैक्ट द फॉलोइंग। यहाँ पे देखो 0 minus 0 0, 7 minus 4 3, 1 minus 1 0, 2 minus 4 नहीं होता तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे 10, 10 प्लस 2 क्या आएगा यहाँ पे 12, हमें 12 में से माइनस करना है। यहाँ पे 10 हमने लिखा है तो यहाँ पे हम करेंगे माइनस 1 यानी 3। तो 12 में से अभी हम 4 माइनस करेंगे तो 8 और 3 में से 1 माइनस करेंगे तो 2। समझ में आया?
इसी तरह हम आगे के सम करेंगे। हमारा sum number two, zero minus zero zero, two minus one one और फोर माइनस टू, फोर में से टू माइनस यानी टू, एट माइनस फोर यानी फोर, थ्री माइनस टू यानी वन, वन फोर मतलब fourteen litre two hundred ten millilitre. Okay, उसके बाद यहाँ sum number three, zero minus four, zero में से फोर माइनस नहीं होगा तो हम यहाँ पे क्रॉस करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे टेन, यहाँ पे टेन लिखा है तो यहाँ पे माइनस वन होगा, टेन में से माइनस वन, हम यहाँ पर भी वापस टेन लिखेंगे ना, तो टेन में से माइनस वन तो हम यहाँ पे लिखेंगे नाइन, यहाँ पर भी टेन लिया है तो यहाँ पे क्रॉस करके लिखेंगे वन माइनस वन। ओके, यहाँ पे हमने क्या लिया टेन। ओके, यहाँ पे हमने टेन लिया है तो आगे की जो हमारी माइनस करेंगे हम तो यहाँ पे टेन लिखेंगे। ओके, तो यहाँ पे जीरो है तो हम यहाँ पे लिखेंगे टेन, टेन में से हमें माइनस वन करना है क्योंकि यहाँ पे क्या लिया है टेन लिया है, तो हम टेन यहाँ पे माइनस वन करेंगे तो मिलेंगे हमें नाइन। यहाँ पे हमने वापस टेन लिया था इसीलिए हमें यहाँ पर भी माइनस वन करना पड़ेगा, तो यहाँ टू में से हम माइनस वन करेंगे तो बचेंगे वन। यहाँ पे आप टेन में से फोर माइनस करोगे तो कितना मिलेगा सिक्स, नाइन में से नाइन माइनस यानी जीरो, वन में से वन माइनस यानी जीरो, यहाँ पे फाइव में से फोर माइनस यानी वन और वन में से वन माइनस यानी zero, one litre six millilitre. Okay, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो four, zero minus zero zero, six minus two, six में से टू माइनस करेंगे हम तो मिलेंगे four, two minus one, two में से हमें वन माइनस करना है हमें मिलेंगे वन, फोर में से जीरो माइनस करेंगे तो मिलेंगे फोर, वन में से वन माइनस यानी जीरो। ओके, तो हमें मिलेंगे four litre one forty millilitre. Five number का sum zero minus zero zero, zero minus zero zero, two minus one one, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे क्या है फाइव, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे क्रॉस करके टेन, यहाँ पे टेन लिया है तो हमें यहाँ फाइव है तो हमें फाइव में से वन माइनस करना है तो हमें मिलेंगे यहाँ पे four. Ten minus five, ten में से हम फाइव माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेंगे फाइव, फोर में से टू माइनस करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेंगे two, twenty five litre one hundred millilitre.
यहाँ पे सम नंबर सिक्स, ज़ीरो में से फाइव माइनस करना है, कर सकते हैं? नहीं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्रॉस लगाएँगे, यहाँ पे लिखेंगे टेन। यहाँ पे हमने टेन लिया है तो उसके जो अगला नंबर है उसमें से हमें माइनस वन करना है, तो फाइव में से हम माइनस वन करेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेंगे फोर। ओके, टेन में से हमें फाइव माइनस करना है, टेन में से फाइव माइनस तो यहाँ पे फाइव, फोर में से टू माइनस तो यहाँ पे टू, वन में से वन माइनस तो ज़ीरो। ओके, फाइव में से फाइव माइनस तो ज़ीरो और नाइन में से सिक्स माइनस तो हमें यहाँ पे मिलेंगे three, three litre twenty five millilitre. उसके बाद हमारा सम नंबर सेवन, उसमें हम करेंगे पहले मिलीलीटर का subtraction, zero minus zero zero, five minus zero five, six minus four, six में से हम फोर माइनस करेंगे तो हमें मिलेंगे यहाँ पे टू, यानी two fifty, five minus five zero, three minus two one, five minus two three, three ten, यानी three hundred ten litre two fifty millilitre. Okay, यहाँ पे आप देख सकते हो zero minus zero zero, five minus five zero, nine में से टू माइनस होगा तो कितना बचेगा, सेवन, सेवन हंड्रेड, फोर में से जीरो माइनस तो फोर, टू में से जीरो माइनस तो टू, वन में से वन माइनस तो जीरो, यानी twenty four litre seven hundred millilitre. उसके बाद सम नंबर नाइन, उसमें है जीरो माइनस जीरो, यहाँ पे आएगा zero, five minus five, five में से फाइव माइनस तो five, six minus three, six में से कितना माइनस होगा, थ्री, तो मिलेंगे हमें थ्री, फोर में से फोर माइनस जीरो, टू में से वन माइनस तो वन, और थ्री में से वन माइनस तो two, two hundred ten litre three fifty millilitre. उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो सम नंबर ट्वेन, Zero minus zero zero, five minus five zero, seven minus two. Seven में से हमें कितना माइनस करना है? टू। कितना बचेगा? अभी आप काउंट करो, फाइव, यानी होगा five hundred. Five minus five zero, seven minus two, seven में से वापिस टू माइनस करना है, कितना बचेगा? फाइव। और वन में से हमें यहाँ पे कुछ नहीं है तो जीरो, वन में से कुछ भी नहीं जाएगा तो हम यहाँ पे लिखेंगे one. One fifty litre five hundred millilitre. यहाँ पे सम नंबर इलेवन, उसमें अभी मैं आपको कुछ टाइम दूंगी, करो आप अपने हिसाब से। यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे फाइव, क्या करोगे अभी आप? क्या करना है हमें? क्रॉस लगाना है और यहाँ पे लिखेंगे हम टेन। अगर हमने यहाँ पे टेन लिखा है तो हमें अभी यहाँ पे क्या करना है, हमारे जो आगे का नंबर है उसमें से माइनस वन करना है। इसकी यहाँ पे हम क्रॉस लगाएंगे, यानी फाइव में से हमें माइनस क्या करना है, वन। फाइव में से वन माइनस तो कितना बचेगा, फोर। हम यहाँ पे लिखेंगे फोर। अभी हमें सब्ट्रैक्शन कहाँ से करेंगे, टेन में से फाइव माइनस और फोर में से टू माइनस। ओके, टेन में से फाइव माइनस तो फाइव और फोर में से टू माइनस तो टू। ओके, और यहाँ पे फोर में से थ्री माइनस तो वन। ओके, यहाँ पे देखो फाइव में से फाइव माइनस जीरो, टू में से टू माइनस जीरो, टू में से वन माइनस वन, यानी one hundred litre one twenty five millilitre. Subtraction number हमारा जो है, हमारा अभी जो सम है वो है ट्वेल्व नंबर का sum. Zero minus zero zero, five minus five zero, four minus three, four में से थ्री माइनस तो वन, फाइव माइनस जीरो, फाइव में से जीरो माइनस होगा तो फाइव, सेवन माइनस फाइव, यहाँ पे क्या आएगा फाइव, सिक्स और सेवन, यानी टू, थ्री में से वन माइनस यानी two, two hundred twenty five litre one hundred millilitre. समझ में आया सबको? अभी आप तो सब्ट्रैक्शन करना जान गए होंगे कि हम कैसे सब्ट्रैक्शन करते हैं। आज का वीडियो यहीं तक था, अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए वंदे मातरम।